इस video में हम कक्षा आठ का प्रश्नावली दस दशमलव दो का प्रश्न नंबर चार को हल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, प्रश्न नंबर चार में हमसे क्या कहा गया है कि अपने मित्र के मार्गदर्शन के लिए एक मानचित्र खींचिए ताकि वह आपके घर बिना किसी कठिनाई के पहुंच जाए। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने ये एक मानचित्र खींचा है और ये हमने इस तरह से खींचा है ताकि जो हमारा मित्र है वो इस मानचित्र को फॉलो करते हुए और यहाँ इस घर तक यानी कि हमारे घर तक पहुँच जाए। तो देखिए हमने इस मानचित्र में अपनी लोकेलिटी के हिसाब से यहाँ पर इसको बनाया है। हो सकता है कि आपकी लोकेलिटी अलग हो, इसलिए आप अपने मानचित्र को जब खींचेंगे तो उसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं। जैसे कि हमारे लोकेलिटी में यहाँ पर एक इस तरह से स्टेशनरी शॉप है, इसके अलावा यहाँ पर इस रोड के कॉर्नर पे पुलिस स्टेशन है, इसके अलावा यहाँ पर एक प्राइमरी स्कूल है, यहाँ पर एक फायर स्टेशन है, इसके अलावा ये एक सिटी पार्क है और यहाँ पर एक स्वीट शॉप है। ठीक है, हो सकता है कि आपकी लोकेलिटी में कुछ अलग और भी चीज़ें हो, जैसे कि हो सकता है आपकी लोकेलिटी में मंदिर हो, इसके अलावा सीनियर सेकेंडरी स्कूल हो। ठीक है, तो इस तरह से आप चेंजेस करके और अपना जब मानचित्र खींचेंगे तो उसको इस तरह से खींच सकते हैं ताकि जो आपके लोकेलिटी में हो वो आप इस मानचित्र में दिखा सकते हैं। ठीक है, तो देखिए मान लीजिए कि आपका जो मित्र है वो यहाँ इस सिटी पार्क में खड़ा है। ठीक है, तो आपने अपने मित्र को बोला कि वो सिटी पार्क से सीधा चलते जाए और फिर लेफ्ट ले ले, यानी कि लेफ्ट टर्न यानी कि बाएं मुड़ जाए और बाएं मुड़ने के बाद सीधा चलते जाए। यहाँ पर आप देखेंगे कि इस रोड के कॉर्नर पे यानी कि यहाँ पर कोने में एक स्वीट शॉप है यानी कि मिठाई की दुकान है। तो यहाँ से वो क्या करेगा कि बाएं मुड़ जाएगा, यानी कि इस तरह से लेफ्ट मुड़ेगा और सीधा चलते जाएगा। फिर इसके बाद उसके दाएं तरफ यानी कि इस कॉर्नर पे एक पुलिस स्टेशन आएगा, वहाँ से वो दायां मुड़ जाएगा यानी कि राइट हैंड साइड पे मुड़ जाएगा और सीधा चलते जाएगा। सीधा चलने पे उधर देखेगा एक दाएं तरफ में स्टेशनरी शॉप है। ठीक है, तो यहाँ से सीधा ना चलते हुए वो लेफ्ट हैंड साइड पे मुड़ जाएगा, यानी कि बाएं तरफ मुड़ के और सीधा चलते जाएगा। फिर उसके बाद दाएं मुड़ना है और दाएं मुड़ने के बाद फिर से लेफ्ट मुड़ना है और फिर हमारा घर आ जाएगा, यानी कि मेरे घर पे पहुंच जाएगा वो। ठीक है, तो इस तरह से ये हमने कुछ मानचित्र को इस तरह से खींचा है ताकि जो हमारा मित्र है वो इसको फॉलो करते हुए और आसानी से हमारे घर तक पहुंच जाए। आप अपने हिसाब से, अपनी लोकेलिटी के हिसाब से मानचित्र में कुछ चेंजेस करके और खींच सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये हमारा प्रश्न नंबर चार का हल हुआ। I hope आपको video अच्छा लगा है। अगर video अच्छा लगा है तो इस video को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस video को शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी इससे हेल्प मिले। और कहीं भी डाउट है इस प्रश्न में तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और इसका स्क्रीनशॉट जो है ये मैं आपको Telegram group पे सेंड करने वाला हूँ, तो अगर आपने Telegram group को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। उसका लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में नए प्रश्न के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।